हेलो गाइस, मैं हूं सिद्धांत। तो कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूं कि इस लॉकडाउन में और कोविड नाइन्टीन जैसी महामारी में आप सब लोग बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे और यही शुभकामनाएं हैं मेरी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं सिद्धांत सनराइज़ करियर एकेडमी की तरफ से, और आज से हमारा जो नया टॉपिक है मैपिंग, मैपिंग पार्ट वन में आ, हम डिस्कवर करेंगे आज जितनी भी इसमें टॉपिक बनेंगे, देखते हैं इसको। मैपिंग मैं इसलिए इसका वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि ssc जैसे exam, यूपीएससी जैसे exam, यूपीपीसीएस जैसे exam में मैपिंग बेस्ड एक ना एक क्वेश्चन आता ही आता है और कुछ ना कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो रिपीटेडली पूछे जाते हैं। जैसे 2017 और 2018 में इजराइल के आसपास जो कंट्री है उसमें से कौन सी कंट्री, कौन सा देश लैंड लॉक्ड कंट्री, यानी जी ऐसा कौन सा देश है जो किसी भी समुद्र में अब समुद्र की तरफ नहीं खुलता है, वह देश कौन सा है। तो एक एक तरीके से जो भी वर्ल्ड का मैप होता है, वर्ल्ड का वर्ल्ड के मैप को आपको अच्छे से पढ़ना आना चाहिए और आपको ये भी पता होना चाहिए कि कौन सा देश किस सागर में खुल रहा है। खुलने का मतलब यहाँ पर है कि कौन सा देश किस सागर से अपनी तटरेखा बनाता है। जैसे अगर हम अपनी भारत की बात करें तो हमारे भारत में मुख्य रूप से तीन सागर आते हैं। अगर पूर्वी की तरफ आप देखेंगे तो पूर्वी की तरफ बंगाल की खाड़ी है, पश्चिम की तरफ है अरब सागर और दक्षिण की तरफ है हिंद महासागर। तो एक तरीके से हमारा जो भारतीय प्रायद्वीप है वह तीन सागरों पर अपनी तटरेखा बनाता है, बंगाल की खाड़ी, हिंद महासागर और अरब सागर। उसी तरीके से हमारे यहाँ पर कुछ झील भी हैं, कुछ झीलें भी हैं जिसमें ये पूछ लिया करता है कि इस झील से कितने देश तटरेखा बना रहे हैं, इस झील से कितने देश तटरेखा नहीं बना रहे हैं। आपको हमेशा इसमें यूपीएससी इस तरीके से क्वेश्चन पूछता है कि वो आपको चार ऑप्शन देगा और चार ऑप्शन में से आपको प्रश्न ऐसे पूछ सकता है कि जैसे मान लीजिए काला सागर की हम बात करें तो काला सागर में से इनमें से कौन सा देश अपनी तटरेखा नहीं बनाता है या बनाता है। तो इस तरीके से पूछ सकता है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे यूपीएससी के लिए और ख़ासकर आज का जो मेरे टारगेटेड ऑडियंस हैं वो हैं ग्रुप बी और ग्रुप ए के exam, यानी यूपीएससी और यूपीपीसीएस, एमपीपीसीएस, इसके <clears throat> टारगेट लेके मैं चल रहा हूँ। और मैप बेस्ड क्वेश्चन आता ही आता है, ये तो मैं पहले ही आपको बता चुका हूँ, तो क्यों ना उसको बारीकी से पढ़ा जाए। और एक चीज़ और मैं और बता देना चाहता हूँ कि मैप बेस्ड क्वेश्चन हमारे मैप बेस्ड पार्ट जो मैं लेके आऊँगा वो बहुत पार्टों में बनेगा, कम से कम मान के चलिए 25 से 30 पार्ट होंगे मैपिंग के। में हम हर एक द्वीप को, हर एक देश को, हर एक झील को, हर एक सागर को बहुत ही बारीकी से पढ़ेंगे। और मैं इसमें एक खास फार्मूला लेके आया हूँ एक तरीके से, जिसमें आपको मैप बेस्ड क्वेश्चन तुरंत समझ में आ जाने वाला है कि कौन से सागर या कौन सी झील से कितने देश लगते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
आज का जो हमारा टॉपिक है, आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें मैं चार सागरों की बात करूंगा। इसमें से दो का, दो को सागर कहते हैं और दो को झील के रूप में भी कहा जाता है। जो बड़ा हो गया उसे सागर, जो छोटा है उसे झील, इस तरीके से। तो देखिए ये आपको इस तरीके से कुछ मैप दिख रहा है और मैप मैप में आप देखेंगे कि इसमें आपको कुछ समझ नहीं आ रहा होगा। इसको मैं जूम कर देता हूँ, तो जूम जूम खैर अभी नहीं हो रहा है, तो चलिए देखते हैं इसमें। देखिए यहाँ पर आपको ये वाले रीजन में आपको देख दिख रहा होगा ये काला सागर है, इसी के जस्ट बगल में इधर ये है आपका caspian सागर, और इसके बगल में ये है आपका अरल सागर, और इसके बगल में इधर ये रहा है आपका baikal सागर। अब देखिए मैप को देख के समझ आ रहा है क्या कि कौन सा देश जुड़ा है, कौन सा देश नहीं जुड़ा है? कुछ नहीं समझ में आ रहा होगा, बिल्कुल भी नहीं समझ में आ रहा होगा। तो इसको हम कैसे करेंगे देख लीजिए। अब देखिए जैसे मैंने बताया कि आ, काला सागर, ये इतने पॉइंट में यहाँ पे छोटा सा दिख रहा होगा आपका आपको आपको काला सागर। इसी के थोड़ा सा बगल में देखेंगे पूर्व की तरफ चलेंगे तो ये है आपका caspian सागर, इसी के और पूर्व में चलेंगे तो ये है आपका अरल सागर, और इसी के और पूर्व में चलेंगे तो ये रहा है आपका बैकल बैकल झील। अब मैप को देख लीजिए, बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा कि काला सागर से कितने कितने देश जुड़े हैं, caspian सागर से कितने देश जुड़े हैं, अरल सागर से कितने देश जुड़े हैं। इसी चीज़ को आसान करने के लिए मैंने वीडियो बनाया है और आगे देखिए स्लाइड में बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो देखिए ये है सैटेलाइट व्यू। इस सैटेलाइट व्यू में आप देखेंगे तो आप, आपको एकदम से इसमें दिख रहा होगा, आ, ये है आपका काला सागर, ये है इधर आपका caspian सागर, और ये है छोटा सा आपका इधर अरल सागर, और ये है रूस में इधर आपका बैकाल सागर। इसमें भी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि इसमें कैसे आ, कौन से देश caspian सागर से काले सागर से जुड़े हैं, कौन से देश नहीं जुड़े हैं। चलिए इसको और आसान ब, आ, आसान बनाते हैं। तो ये रहा देखिए Black sea, Black sea जिसको हिंदी में बोलते हैं काला सागर। और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये इधर नीचे टर्की यानी तुर्की जुड़ा है, इधर से साइड से जॉर्जिया जुड़ा है, इधर से रशिया जुड़ा है, ऊपर से यूक्रेन जुड़ा है, इधर से रोमानिया और ये बल्गारिया, इस तरीके से जुड़ा है। लेकिन मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि इसमें भी अभी आपको थोड़ा सा डाउट होगा कि इसमें कैसे अभी नहीं पता चल पा रहा है कि कौन सी कंट्री जुड़ी है, कौन सी कंट्री नहीं जुड़ी। तो इसको और सिंपल बनाने के लिए मैं आ, मैंने एक फ्लो चार्ट बनाया है, ये है। इससे आपको पूरा पता चल जाएगा कि आ, काला सा, काला सागर से कौन-कौन सी कंट्रियाँ, कौन-कौन से देश जुड़े हुए हैं। अब ये बीच में जो आपको दिख रहा है ये ये मान के चलिए कि एक काला सागर है और इसके अगल-बगल में जो आधे वृत्त में जो जुड़े हैं, ये मान के चलिए कि ये वो देश हैं जो काले काला काला सागर से अपनी तटरेखा बनाते हैं। तो सबसे पहले देखिए, ऊपर है यूक्रेन, उसके बगल में रूस, उसके बगल में जॉर्जिया, तुर्की, बल्गारिया, रोमानिया। इतने सारे देश अपनी तटरेखा काला सागर के लिए बनाते हैं। अब आपको इसमें याद करने वाली बात यह है कि आपको ये नाम याद रखने हैं। अगर काला सागर के बारे में प्रश्न उठता है तो आपको ये नाम याद रखने हैं कि काला सागर के से के साथ अपनी तटरेखा यूक्रेन, रूस, जॉर्जिया, तुर्की, बल्गारिया, रोमानिया बनाते हैं। इसके सिवा और कोई दूसरा देश दूसरा देश काला सागर के साथ अपनी तटरेखा नहीं बनाता है। और इन सब नामों से, इन सब देश के नामों से अगर कोई तीसरा ऑप्शन आता है तो इसका मतलब वह ऑप्शन गलत है। इसके सिवा अगर कोई ऑप्शन आता है तो इसका मतलब वह ऑप्शन गलत है। तो देखिए, बहुत ही सुंदर तरीके से और एकदम आसान तरीके से मैंने इसको बनाया है। इसको देखिए, काला सागर बीच में है और इसके ऊपर में यूक्रेन जुड़ा हुआ है, इधर साइड से रूस, फिर जॉर्जिया, तुर्की, बल्गारिया और रोमानिया। ये सब के सब देश अपनी तटरेखा बनाते हैं काला सागर से। तो इस तरीके से आपको गाइस याद रखना है और इसी तरीके से आप अपने नोट्स बनाएंगे। तो टोटल कितने देश हुए? छः देश। कौन कौन से? यूक्रेन, रूस, जॉर्जिया, तुर्की, बुल्गारिया, रोमानिया। और एक बात आपको और ध्यान दे रख, देना है कि काला सागर से काल, काला सागर से जब हम पूर्व की तरफ जाएंगे तो हमें टोटल तीन सागर मिलते हैं, एक कैस्पियन सागर, एक अरल सागर और एक बैकल झील। ये हमें इस तरीके से मिलता है। तो देखिए, काले सागर को भी एक तरीके से झील बोला जा सकता है, कैस्पियन सागर को भी एक तरीके से झील बोला जा सकता है, अरल को भी बोला जा सकता है, क्योंकि हर तरफ से किसी न किसी देश से घिरे हुए हैं इस तरीके से। और एक तरीके से इसको सागर भी बोला जाता है क्योंकि इनका जो इनका जो आकार है वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा है। तो इस तरीके से आप याद कर सकते हैं, यूपीएससी स्टूडेंट्स इसको इस तरीके से याद कर सकते हैं कि काला सागर में कौन-कौन से देश जुड़ते हैं। और सबसे ज़्यादा और भी इम्पोर्टेंट आपको ध्यान देना है कि इसका क्षेत्रफल, कभी-कभी आपको इस तरीके से भी बोला जा सकता है कि अगर आप पूर्व से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व जाओ तो आपको कौन-कौन से सागर बीच में मिलेंगे। तो अगर काला सागर से शुरुआत की जाए तो पश्चिम से पूर्व अगर जाएंगे तो सबसे पहले आएगा काला सागर, और उसके बाद आएगा कैस्पियन सागर, उसके बाद आएगा अरल सागर और उसके बाद आएगा बैकल झील। इस तरीके से आपको याद रखना है। इसके क्षेत्रफल भी आपको याद रखना है कि इस सागर का क्षेत्रफल कितना है। तो काला सागर का जो क्षेत्रफल है वो है चार लाख छत्तीस हज़ार चार सौ दो वर्ग किलोमीटर। तो इस तरीके से आप अपने नोट्स बना सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आ, आते हैं कैस्पियन सागर में। अब देखिए इस मैप में मैंने आपको दिखा रखा है, अगर नहीं भी समझ में आ रहा है तो मैं इसमें बताता हूँ। ये है आपका काला सागर, ये है आपका काला सागर और आप पूर्व की तरफ जाएंगे, पूर्व की तरफ जाएंगे, ये रहा आपका पश्चिम और ये है आपका पूर्व। तो अगर आप पश्चिम से पूर्व की तरफ जाएंगे तो आपको कौन-कौन से सागर मिल रहे हैं? देखिए पहला ये वाला है आपका काला सागर, उसके बाद ये लंबवत जो सागर है ये है आपका कैस्पियन सागर। कैस्पियन सागर के बाद और थोड़ा सा जाएंगे तो ये जो छोटा सा दिख रहा है आपको ये है आपका अरल सागर, और थोड़ा सा आप जाएंगे तो इधर पूर्व में ये है आपका बैकल सागर। तो इस इस तरीके से आप यूपीएससी के मैपिंग की, यूपीएससी की प्रिपरेशन कर सकते हैं। हमेशा यूपीएससी इसमें ट्रिक करता है और दिशा से ही वो पूछता है। अभी हाल ही में यूपी यूपी पीसीएस का exam हुआ था 2019 में दिसंबर में, तो उसमें उन्होंने पर्वत श्रृंखला, भारत की पर्वत श्रृंखला पूछ लिया था कि भैया अगर आप पूर्व से पश्चिम से पूर्व जाएंगे तो आपको कौन-कौन से पर्वत श्रेणी मिलेंगी। तो उसमें विंध्याचल और महा मैकल हिल और राजमहल हिल, ये सारे नाम थे। तो उसी हिसाब से इसमें मैपिंग से आपको देखना होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा सागर है कैस्पियन सागर। कैस्पियन सागर की अगर हम बात करें तो कैस्पियन सागर का क्षेत्रफल है तीन लाख इकहत्तर, तीन लाख। कैस्पियन सागर की अगर हम बात करें तो इसका जो इसका क्षेत्रफल है तीन लाख इकहत्तर हज़ार वर्ग किलोमीटर। अब देखिए कैस्पियन सागर छोटा है काला सागर से, इसका मतलब इसको उसका जो क्षेत्रफल था वो चार लाख छत्तीस हज़ार चार सौ दो वर्ग किलोमीटर था, इसका है तीन लाख इकतीस हज़ार वर्ग किलोमीटर। इसका मतलब सीधी सी बात है आकार में छोटा है। अब कैस्पियन सागर में देख लेते हैं कौन-कौन से, कौन-कौन से देश जुड़ते हैं इसमें। तो देखिए मान के चलिए कि ये जो बीच का है आपका ये कैस्पियन सागर है। कैस्पियन सागर में ये जो हैं ये हैं देश जुड़ रहे हैं जो कैस्पियन सागर के साथ अपने तटरेखा बनाते हैं। तो देख लेते हैं कि कौन-कौन से देश अपनी तटरेखा बनाते हैं। तो सबसे पहले आता है रूस, उसके बाद कजाकिस्तान, उसके बाद तुर्कमेनिस्तान, ईरान और अजरबैजान। ये ये पांच देश हैं जो कैस्पियन सागर के साथ अपनी तटरेखा बनाते हैं। चलिए फिर से देख लेते हैं। रूस है, कजाकिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है, ईरान है और अजरबैजान है। इसके सिवा अगर कोई ऑप्शन आता है तो इसका मतलब वह गलत है और वह ऑप्शन अपने कैस्पियन सागर के साथ तटरेखा नहीं बनाता, सिवाय जो आपको इस स्क्रीन में दिख रहे हैं। और इसका क्षेत्रफल बता ही दिया, ये कैस्पियन सागर का क्षेत्रफल काला सागर से कम है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं अरल सागर। अरल सागर में मैंने आपको बताया कि जैसे आप पश्चिम से पूर्व की तरफ जाएंगे तो आपको सबसे पहले काला सागर, उसके बाद फिर कैस्पियन सागर और अरल सागर मिलेगा। तो देखिए ये है आपका काला सागर, ये है आपका कैस्पियन सागर और ये जहाँ पर लाल पॉइंट है ये है आपका अरल सागर। और इसके पूर्व की तरफ जाएंगे तो ये है आपका baikal सागर। तो अरल सागर की चलिए बात करते हैं। अरल सागर का क्षेत्रफल है अड़सठ हज़ार वर्ग किलोमीटर। अब देखिए ये तो बहुत ही छोटा सागर है, आ, काले सागर, काला सागर और कैस्पियन सागर से भी बहुत कम है। अब इसमें जो देश जुड़ते हैं, तटरेखा बनाते हैं। देखिए, मान के चलिए कि ये है आपका अरल सागर, तो ऊपर की तरफ कजाकिस्तान और नीचे की तरफ उज्बेकिस्तान, ये दो ही देश इससे अपना अपनी तटरेखा बनाते हैं। इसके सिवा अगर कोई ऑप्शन आता है तो मान के चलिए वह ऑप्शन गलत है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है बैकल झील। बैकल झील रशिया में है। ये देखिए, ये है इधर बैकल झील। फिर से एक बार रिवीजन के टाइप में देख लीजिए। अगर आप पश्चिम से पूर्व की तरफ जा रहे हैं तो आपको कौन-कौन सी झील मिल सकती है? तो देखिए, एक कौन-कौन से सागर मिल सकते हैं। ये है आपका काला सागर, ये है इधर आपका आ, आ, caspian सागर, और उसी के जस्ट ये है आपका, ये जो गोले में अंदर है ये है आपका अरल सागर। अरल सागर के और आगे जाने के बाद ये है आपकी बैकल झील। इस तरीके से आपको देखना है। तो बैकल झील का जो क्षेत्रफल है वो है इकतीस हज़ार सात सौ बाईस, यानी जितने भी अभी तक हमने सागर देखे उनसे भी कम है इसका क्षेत्र। तो चलिए इसके बारे में देख लेते हैं। अच्छा, इसके बारे में मैप बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो बैकल झील है वो पूर्णतः रशिया में है, पूर्णतः रूस में है, इसलिए इसको आपको बनाने की ज़रूरत नहीं है। और आगे चलते हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से। क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर हम देखें तो काला सागर का क्षेत्रफल चार लाख छत्तीस हज़ार चार सौ दो वर्ग किलोमीटर है। caspian सागर का क्षेत्रफल है तीन लाख इकतीस हज़ार वर्ग किलोमीटर, इकहत्तर हज़ार सॉरी तीन लाख इकहत्तर हज़ार वर्ग किलोमीटर। अराल सागर का क्षेत्रफल है अड़सठ हज़ार वर्ग किलोमीटर और लास्ट में क्या है बैकल झील जिसका क्षेत्रफल है इकतीस हज़ार सात सौ बाईस किलोमीटर। तो जैसे मान लीजिए कि अगर बढ़ते क्रम में पूछ लिया जाए या फिर घटते क्रम में पूछ लिया जाए तो घटते क्रम में सबसे सबसे बड़ा होगा काला सागर और वो बड़ा होगा किससे, caspian सागर से, और वो बड़ा होगा अरल सागर से, और वो बड़ा होगा बाइकाल से। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, क्योंकि यूपीएससी हमेशा इसी तरह के प्रश्न पूछता है, वह क्रम से ही पूछ लिया जाता है, घटते क्रम में और बढ़ते क्रम में भी पूछ लिया करता है। तो इस तरीके से अगर आप किसी सागर सागर को पढ़ते हैं तो उसका क्षेत्रफल भी आपको पता होना चाहिए ताकि आप यूपीएससी में सही कर पाएँ। तो ये थी ट्रिक आपको किसी भी सागर को और उससे तटरेखा बनाने वाली कंट्री या देश को जानने के लिए। आगे इसी तरह के वीडियो आते रहेंगे और इसी तरह की ट्रिक्स आती रहेंगी यूपीएससी के लिए और यूपीपीसीएस के लिए। तो बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। और जैसा कि लास्ट में मैं फिर वही बोलता हूँ कि ओम SUNRISE CAREER ACADEMY में एडमिशन लेने के लिए आप इन दो नंबरों में कॉल करके एडमिशन ले सकते हैं, इंक्वायरी कर सकते हैं। हमारा पता है ओम प्लाजा ट्रैफिक चौराहा करवी, चित्रकूट, उत्तर प्रदेश। और जाते जाते फिर से यही बोलना चाहूँगा कि इस कोविड नाइन्टीन कोरोना वायरस जैसी महामारी से डिस्टेंस बनाए रखें, दूरी बनाए रखें, स्वस्थ रहें, हेल्दी रहें और पढ़ते रहिए। किसी ना किसी न किसी ना किसी दिन एक ना एक दिन लक्ष्य ज़रूर हासिल होगा। Thank you, thank you very much.